हेलो गाइस, नमस्कार। मेरा नाम Pawan Chandra और आप देखना शुरू कर चुके हैं मिस्टर सनलाइट के इस बेहतरीन और खास वीडियो को, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि CYBER ATTACK क्या है और अब इतना रिसेंटली न्यूज़ में क्यों आ रहे हैं। सिंस ऑस्ट्रेलिया में जो CYBER अटैक्स हुए हैं और जिसमें Prime Minister वहाँ के ऑस्ट्रेलिया के उन्होंने खुद ये आके संबोधन दिया है कि ये बहुत डेवास्टेटिंग इफेक्ट इम्पैक्ट रहा इस CYBER ATTACK का, जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ तक कि जो हॉस्पिटल्स हैं उनके जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, उनके जो डाटा को है उसको भी लीक किया। तो ये बहुत ही मुश्किल और सीरियस कंडीशन है दोस्तों। इससे जो नॉर्थ कोरिया और चाइना का भी न्यूज़ पोर्टल्स और न्यूज़ आर्टिकल दावा कर रहे हैं, आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं कि चाइना और नॉर्थ कोरिया बैकअप है इसके पीछे की, हाँ ये सब गतिविधियां जो है यही करा रहे हैं। और इंडिया आज जून इक्कीस को है और यहाँ बताया जा रहा है कि आज से CYBER ATTACK शुरू हो सकते हैं। करीबन 20 लाख लोगों को ये अफेक्ट करने वाले हैं, क्योंकि 20 लाख लोगों की जो ईमेल आईडीज़ हैं वो in North Korean intelligence group Lazar के पास और कहीं ना कहीं जो नाइकॉन ग्रुप है चाइना का, वो दावा कर रहे हैं, न्यूज़ आर्टिकल्स इनके पास हो सकती हैं और कहीं ना कहीं हम एक इंडिविजुअल लेवल पर भी और एक ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर भी ये अटैक देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या क्या हम सीखने वाले हैं कि what is it और how it can happen, कैसे हो सकता है, Solutions क्या हो सकते हैं, आपके इंडिविजुअल लेवल पे बताऊंगा और ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे तो वो है ही, उनको तो मैं क्या बताऊं, मैं सिर्फ इंडिविजुअल लेवल पे बता सकता हूं आपको। और who is there to do this, ये सब कौन कर रहा है और कितनी Readiness है हमारी indian govt और इंडियन सेक्टर्स ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूट्स की कि वो CYBER ATTACK को रोक सकते हैं और इन सब जो गतिविधियां हैं, ये सब एक्टिविटीज़ हैं, इनको कहीं ना कहीं काबू में कर सकते हैं। This is a lot to learn in this video, so let's start with me. My name is Pawan Chandra और आपके लिए analysis ऐसे लाते रहता हूँ मैं इस, इस चैनल पे। तो पहली बात बताता हूँ आपको फिशिंग होती क्या है दोस्तों। देखिए, जो एक वर्ड आया नया फिशिंग, इसके ऊपर जो है खास ध्यान दिया जा रहा है by Indian Computer Emergency Response Team और CERT। तो ये जो कमेटी है ये क्या करती है, ये हेल्प करती है हमारी गवर्नमेंट को to make sure that we have a response system against these cyber attackers. हमारे जो CYBER ATTACK हो रहे हैं तो इनसे बचने के लिए ये कमेटी, जैसे एनडीआरएफ है वो कोई डिजास्टर आ जाता है तो मदद करती है, तो वैसे ही अगर ऐसा CYBER ATTACK होता है तो ये जो कमेटी है Indian Computer Emergency Response, ये हमें मदद करेगी इन इन सब चीज़ों से उभरने के लिए, ठीक है ना। तो ये इन्होंने क्या अपनी एडवाइजरी दी थी जून उन्नीस को कि ऐसा अटैक हो सकता है और नॉर्थ कोरिया, अब इन्होंने बताया नहीं था कि नॉर्थ कोरिया इसके पीछे है चाइना, लेकिन ऐसे न्यूज़ पोर्टल्स ने बता रखा है। मैं भी अपना खुद मैं खुद अपने मन से नहीं कह रहा हूँ, ये मैंने पढ़ा है, रिसर्च करी, उसके बाद आपको बता रहा हूँ। तो फिशिंग क्या होता है पहले बताऊँ ना, फिशिंग क्या होता है। फिशिंग एक ऐसी चीज़ है दोस्तों, फिशिंग एक ऐसी चीज़ है, वन मिनट, फिशिंग होता क्या है बेसिकली, फिशिंग में आपका जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है उसके ऊपर नजर रखी जाती है कि आप क्या देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं, कौन सी वेबसाइट पे जा रहे हैं। और वो कैसे होता है दोस्तों, वो ऐसे होता है कि आप कभी कभी कभार जैसे कोई ईमेल आ जाता है आपके पास और वो ईमेल आपको लगता है कि ये तो local authority से है और और बेसिकली यहाँ पे जो CERT है, जो CERT उसने भी दावा किया है कि ऐसे कुछ ईमेल आएंगे आपके पास कि जो वो बोलेंगे COVID-19 की टेस्टिंग जारी है या फिर COVID-19 से रिलेटेड, और आपको लगेगा ये तो लोकल गवर्नमेंट का या दिल्ली, जैसे मैं दिल्ली में रहता हूँ, मुझे लगेगा ये तो दिल्ली गवर्नमेंट ने दिया हुआ है, तो मैं उसमें भर दूंगा अपनी सारी डिटेल्स, अपना फाइनेंशियल डाटा भी भर दूंगा और उस हिसाब से वो सारा डाटा उनके पास चले जाएगा। मेरे जो कुछ इंपॉर्टेंट जीमेल है उनके पास उनके पासवर्ड भी जा सकते हैं, जिसकी वजह से वो मेरे डिवाइस को अपने ऊपर कैप्चर कर लेंगे, उनकी अथॉरिटी बन जाएगी मेरे डिवाइस के ऊपर और वो वो जो चाहें फिर वो मेरे डिवाइस के साथ कर सकते हैं। ऐसा है, ये होता है फिशिंग कि आपकी मर्जी नहीं चलेगी, फिर आप जो चलाएंगे उनकी मर्जी चलेगी, क्योंकि वो चला रहे हैं आपके मोबाइल को। ये मान लीजिए, क्योंकि रिसेंटली जो मोबाइल यूजर्स हैं वो ज़्यादा इंडिया में, इसलिए मैं मोबाइल्स के रिलेटेड ही बात कर रहा हूँ। ऐसा ही आप कुछ लैपटॉप्स और डेस्कटॉप के केस में भी समझ सकते हैं। अच्छा, आगे बताता हूँ कि Solutions क्या है। Solution से पहले जो Solutions हैं उनमें ये बताता हूँ कि देखिए, पहले तो आप कोई भी ऐसी ईमेल आईडी को खोले ही ना, ठीक है ना, ईमेल आईडी को खोले ना। ये Solution CERT ने अपने पब्लिश किए हुए हैं अपने एडवाइजरी में भी कि कोई सॉलिसिटेड ईमेल्स को ना खोले। सॉलिसिटेड ईमेल्स क्या होते हैं, जो कि ये बिहेवियर शो करते हैं कि वो आपसे कुछ पैसे की उधार, पैसा मांगना चाहते हैं या फिर आपसे फाइनेंशियल डाटा लेना चाहते हैं, जैसे एटीएम का नंबर या फिर आपसे कुछ ट्रांजेक्शन कराना चाहते हैं, वो होते हैं sophisticated email, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे उन्होंने एक और चीज़ बताई है कि उन्होंने ये भी बोला है कि आप अपना जो, अगर आपके पास एंटीवायरस है या फिर कुछ फायरवॉल है तो उनको ऑन करिए करके रखिएगा और कोई भी अनयूजुअल एक्टिविटी होती है तो उसके ऊपर ना मत जाइएगा, वहां पे ऑफ कर दीजिएगा अपने सिस्टम को या फिर उसको ओपन ही नहीं करिएगा। काफ़ी बार आपको अपने सिस्टम पे लैग देखने को मिल सकते हैं कि इसको डाउनलोड करो, ये करो, तो प्लीज़ उसे डाउनलोड मत करिएगा और कुछ भी ऐसी गतिविधियों को अपने अपने कुछ भी एक्टिविटीज़ इन सब वेबसाइट से मत करिएगा, कोई भी, चाहे वो डिटेल्स भरने के लिए हो या फिर अपनी ईमेल आईडी सेंड करने के लिए, कुछ भी मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पे बीस लाख लोगों की जो ईमेल आईडी है वो पहले से ही उनके पास है। अगर कहीं ना कहीं आपकी ईमेल आईडी भी चली जाती है तो कहीं ना कहीं आप भी आ जाएंगे। समझ लीजिए बीस लाख लोग तो वो गिने चुने लोग होंगे या प्राइवेट फर्म्स होंगे या कंपनीज होंगी जो कि बहुत अमीर है, जिनके पास बहुत पैसा है, कहीं ना कहीं पहले तो उनको ही वो टारगेट बनाएंगे। हम लोगों को जैसे मिडिल क्लास फैमिली, उनको इतना ज़्यादा टारगेट नहीं हो सकता है, लेकिन तब भी अगर आप ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं, ऐसी वेबसाइट में इन्वॉल्व होते हैं, तो ये आपके लिए ही खतरा है। तो प्लीज़ ऐसी वेबसाइट में मत जाइएगा जहाँ पे, बताता हूँ आपको, दिखाता हूँ आपको कैसे कौन सी वेबसाइट में नहीं जाना, जिसमें एच टी टी पी एस लिखा होता है और वहाँ पे अगर एस नहीं लिखा हो तो प्लीज़ पहली पहली बात तो वहाँ जाइए ही मत। इतना सा बता देता हूँ और कुछ नहीं ध्यान में रखना आपको, ठीक है, इतना सा आपको ध्यान रखना है। अब आपको ये लग रहा होगा कि यार ये जो अटैक्स हो रहे हैं करा कौन रहा है, इनके पीछे है कौन। देखिए दोस्तों, बेसिकली इनके पीछे होता कौन है ये ऐसा कोई दावा नहीं कर सकता कोई भी कि इसके पीछे हो, हो कौन सकता है। लेकिन मैं आपको ये बताता हूँ कि इनके पीछे जो हाथ है अभी रिसेंटली जो नजर आ रहे हैं, जैसे CYBER ATTACK ऑस्ट्रेलिया में हुआ तो वहाँ की जो साइबर ऑर्गेनाइजेशन था जो कि संभालती, उसने कहीं ना कहीं दावा किया कि चाइना इसके पीछे हो सकता है, क्योंकि चाइना के अगेंस्ट जो है ऑस्ट्रेलिया ने काफ़ी आवाज़ उठाई थी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी कि वहाँ पे चाइना के अंदर इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए कोरोना वायरस के रिलेटेड। और कहीं ना कहीं चाइना और ऑस्ट्रेलिया अब एक बहुत अलग अलग मंच में दिखाई देते हैं, वहाँ पे टैरिफ लग चुके हैं चाइना के अंदर, बहुत ज़्यादा टैरिफ लग चुके हैं ऑस्ट्रेलियन प्रोडक्ट्स के अंदर। तो कहीं ना कहीं चाइना इसलिए भी कर सकता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, और चाइना और नॉर्थ कोरिया इंडिया के अंदर इसलिए कर सकते हैं क्योंकि देखिए इंडिया के अंदर अभी हुआ एल ए सी स्टैंड ऑफ और चाइना के साथ हुआ है, तो चाइना कहीं ना कहीं अग्रेशन में है और वो अपने अग्रेशन दिखाना चाहता है किसी भी रूप में, तो इसलिए वो कर सकता है। तो आप बता देता हूं कि होता क्या है। देखिए नाइनटीन नाइंटी से ही जो है चाइना की जो गवर्नमेंट है वो कहीं ना कहीं फोकस हो गई थी कि CYBER ATTACK आने वाली दुनिया का फ्यूचर है, तो इन पे जो है ज़्यादा ध्यान लगाना चाहिए rather than nuclear weapons attain करने में, बायोलॉजिकल वेपन्स अटेन करने में, क्योंकि देखिए आने वाला टाइम होगा इंटरनेट का, उसमें CYBER ATTACK से ज़्यादा महत्वता दे देंगे। तो नार्थ कोरिया की एक ग्रुप है जिसका नाम है लजारस ग्रुप, जो कि इंटेलिजेंस से ताल्लुक रखती है। इसने कहीं ना कहीं 2014 में भी CYBER ATTACK किया था सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट पर, और कहीं ना कहीं 2017 में यूएस की फॉर्म से भी अटैक किया है। आगे बात बताता हूँ कि जो चाइना की एजेंसी है उसका कहीं ना कहीं नाम है नाइकॉन, नाइकॉन, और ये नाइकॉन कहीं ना कहीं लिंक्ड है पीएलए से। पीएलए मतलब दोस्तों, पीएलए मतलब दोस्तों पीएलए है पीपल लिबरेशन आर्मी, जो कि आर्मी है ना चाइना की, उसके अंदर एक यूनिट है और कहीं ना कहीं नाइकॉन का उसी से संबंध है कि नाइकॉन कहीं ना कहीं पीएलए की एक यूनिट है। जैसे इंडियन आर्मी में यूनिट्स होती हैं तो वो भी एक यूनिट है, एक नए के फौजी जैसे भर्ती होते हैं ना, वैसे ही नाइकॉन के अंदर भी हैकर्स भर्ती हो रहे हैं और वो हैकर्स काम कर रहे हैं for the people liberation army to attack the adversary. जो एडवर्सरी उनके दुश्मन है उनकी चीज़ों को अटैक करने के लिए, उनके जो सॉफ्टवेयर हैं और हार्डवेयर उनको अटैक करने के लिए, ताकि जो भी सिस्टम्स हैं, जो भी uh, कोई भी कम्युनिकेशन है वो गैप बन जाए और वहाँ पर जो है कम्युनिकेशन इतनी अच्छे तरीके से बैठ ना जाए। और भी काफ़ी उनके इनिशिएटिव्स होते हैं क्यों वो कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो अटैक है वो बोथ इंडिविजुअल लेवल पे भी हो रहे हैं और ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर भी हो रहे हैं। तो रिसेंटली हुआ क्या था दोस्तों, जो डायरेक्टरेट था इंडिया, तो यहाँ पे जो बात आ रही है कि how we are ready, हम रेडी कैसे हैं। देखिए पहले तो सीआरटीएन है ही, सीआरटीएन है ही पहले, और दूसरे में आती है हमारी directorate of Indian defence university of the headquarter integrated defence staff is organising a workshop on exploitation of technology by non state actors and building capacities of own forces to counter them. ये वेडनेसडे टू थर्सडे हुआ था, इसी मान लीजिए जून के अंदर हुआ था, ये 12 जून और 13 जून को कहीं ना कहीं ये जो वर्कशॉप हुई थी उसमें ये बताया गया था कि ये लोग अपनी जो ताकतें हैं इन साइबर स्पेस उसको भी अपना रहे हैं, उसके अंदर डेवलपमेंट्स कर रहे हैं। इंडियन आर्मी काफ़ी उसके ऊपर डेवलपमेंट कर रही है और कहीं ना कहीं इंडियन आर्मी अपने आप को सेफ पाती है, अगर कोई CYBER ATTACK होता है तो उससे बच सकती है। अगर इंडिविजुअल्स को बचाने की बात है या गवर्नमेंट एजेंसीज को बचाने की बात है तो हमारे पास भी हैकर्स और क्रैकर्स दोनों मौजूद हैं और वो हमें बचा सकते हैं। कहीं ना कहीं indian govt का दावा है। और सी ई आर टी जो कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर आती है, उसने वो तो है ही खैर, क्योंकि ये एनडीआरएफ जैसी टीम है ना सीआरटी, और directorate of Indian defence university जो कि इस पे लगी हुई है ताकि ऐसी वर्कशॉप कंडक्ट कराएं और इंडियन आर्मी को भी सशक्त बना दिया जाए इन सब साइबर वॉरफेयर से लड़ने के लिए। तो इस वीडियो में मैंने आपको सब कुछ बताया कि कैसे हो सकता है, Solutions क्या हैं इसके और कौन इसे कराता है। बेसिकली जो पूरा यहाँ पे सिनेरियो हमें देखने को मिलता है वो ये है कि CYBER ATTACK जो कि अब दुनिया में हो रहे हैं ये बेसिकली इसलिए हो रहे हैं क्योंकि अब न्यूक्लियर वेपन्स पे ध्यान नहीं जा रहा, यहाँ पे बायोलॉजिकल वेपन्स पे ध्यान नहीं जा रहा, क्योंकि आने वाला वर्ल्ड है इंटरनेट का और CYBER ATTACK इंटरनेट का एक बहुत ही डिसएडवांटेज रूप है। तो कहीं ना कहीं अगर ये डिसएडवांटेज है तो इसको अपना सकते हैं हमारे एडवर्सरीज, हमारे जो अपोजिशन हमें है, अपने जो एनिमीज हैं वो अपना सकते हैं इसको करने के लिए। तो this is all the end of the analysis. आपको कैसा लगा इस वीडियो में जरूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और आप प्लीज़ ऐसे कोई भी ईमेल पर नहीं जाइएगा या फिर कोई वेबसाइट पर नहीं जाएगा जो कि सुरक्षित नहीं है, सिक्योरिटी नहीं है उसके अंदर। एच लिखा होना चाहिए हर एक वेबसाइट में अगर आप गूगल पे जाते हैं तो, क्योंकि वो प्रोटोकॉल्स फॉलो करती है। और ईमेल्स को बिल्कुल भी आप डिटेल्स तो पहली बात किसी भी फॉर्म में फिल मत करिएगा, कोई भी ऑथेंटिक अगर फॉर्म ना हो तो। This is all the end of the analysis. अगर आपको अच्छा लगता है analysis तो शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को मिस्टर सनलाइट। Thank you, और अपनी अगली वीडियो में मिलते हैं। ऐसे ही हमारे को प्यार देने के लिए और हमारे को सपोर्ट देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।